jai Hind sathiyon, बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का। कुछ साथियों ने मुझे ये कमेंट में पूछा कि क्या एसआईएस में security guard का ड्यूटी करते हुए government job की प्रिपरेशन करी जा सकती है, क्या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी को कंटिन्यू रखा जा सकता है एसआईएस सिक्योरिटी जॉब करते हुए। तो इस वीडियो में मैं इसके बारे में फुल डिटेल्स आपको बताने वाला हूं। आप वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इस प्रकार का इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाऊंगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा और आप वीडियो देख सकेंगे सबसे पहले। चलिए वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं और ये जानने का प्रयास करते हैं कि क्या एसआईएस security company में as a security guard job करते हुए government job की प्रिपरेशन करी जा सकती है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी को कंटिन्यू रखा जा सकता है। देखिए, एसआईएस security company में आठ घंटा और बारह घंटा दोनों प्रकार का ड्यूटी मिलता है। अगर आप आठ घंटे का ड्यूटी करते हैं एसआईएस security company में, यदि आपको आठ घंटे का ड्यूटी मिल जाता है तो आठ घंटा ड्यूटी करने के बाद आपको थोड़ा बहुत स्टडी करने के लिए टाइम मिल जाता है, चार पाँच घंटा छः घंटा आपको स्टडी करने का टाइम मिल जाता है। तो आप उस चार पाँच घंटे का जो टाइम मिलता है रिलैक्स टाइम में आराम से अपने माइंड को कंसंट्रेट करके आप अच्छे से कंटिन्यू स्टडी कर सकते हैं। लेकिन यदि आपको बारह बारह घंटे का ड्यूटी मिलता है और बारह घंटा ड्यूटी करने के बाद शरीर थोड़ा थक जाता है, आदमी को आराम की ज़रूरत होती है और छः सात घंटा आदमी आराम करता है और बारह घंटा ड्यूटी करने के बाद आपके पास टाइम बहुत ही कम बचता है, बहुत ही कम समय बचता है और बहुत कम समय में अपने माइंड को कंसंट्रेट कर पाना और स्टडी को कंटिन्यू कर पाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो मैं अगर अपने स्तर से आपको बताऊं तो आठ घंटा ड्यूटी करने पर आपको थोड़ा बहुत टाइम मिल जाता है स्टडी करने का, लेकिन बारह घंटे की ड्यूटी में आप स्टडी नहीं कर पाते हैं, मुश्किल होता है थोड़ा माइंड को कंसंट्रेट कंसंट्रेट कर पाना। और रही बात ड्यूटी करते हुए, देखिए माहौल आपको बिल्कुल स्टडी वाला नहीं मिलेगा, क्योंकि हर कोई यहाँ पर कमाने आता है और काम का माहौल होता है। हर समय अपने काम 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 की चर्चा होती है, काम की डिस्कशन होती है, आपका स्टडी का डिस्कशन नहीं होता है। बोले तो माहौल आपको स्टडी वाला नहीं मिलेगा, तो हो सकता है वो माहौल की वजह से भी आप ना स्टडी कर पाएँ। बाकी यही सब है। और रही बात कि ड्यूटी पीरियड में क्या हम स्टडी कर सकते हैं, देखो ड्यूटी पीरियड में आपको जो काम दिया जाता है वो काम को आपको करना होता है, क्योंकि उसी काम के लिए कंपनी आपको पैसे देती है। अगर आप वो काम नहीं करोगे तो फिर कंपनी में आपको रखा क्यों जाएगा। तो आप ड्यूटी टाइम में बिल्कुल भी स्टडी नहीं कर सकते हैं। और बाकी तो मैंने बता ही दिया। उम्मीद करता हूँ आप सबको ये समझ में आ गया होगा। और अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।